Hello friends, welcome to my channel Sanvi ki pathsala. Friends, myself is Sandhya and I have qualified bachelor degree, master degree and also qualified UGC NET with English literature. Friends, आज से मैं World Literature की एक सीरीज स्टार्ट कर रही हूँ। इस सीरीज में हम लोग country wise writers जैसे Canadian, Indian, Australian etcetera country wise writer को कवर करेंगे और उन्हीं राइटर को कवर करेंगे जिनसे एनटीए में हमेशा क्वेश्चन बनते हैं। क्योंकि लिटरेचर पढ़ने का तो बहुत ही ज़्यादा है समंदर, लेकिन हमें अगर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम निकालना है तो हमें to the point previous year question के अनुसार ही पढ़ना चाहिए ताकि हमारा एग्ज़ाम जल्द से जल्द निकल जाए। तो चलिए हम लोग one by one country wise writers को पढ़ेंगे और साथ में मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी दिखाऊंगी कि किस टाइप से इस राइटर से क्वेश्चन बने हैं, ताकि आपको ट्रस्ट हो जाए कि हाँ सही में इस राइटर से क्वेश्चन हमेशा बनते आ रहे हैं। फ्रेंड्स, country wise writers में सबसे पहले हम लोग कैनेडियन राइटर को कवर करेंगे, क्योंकि कैनेडियन राइटर में Margaret Atwood and Margaret Laurence से हमेशा ये दोनों राइटर से क्वेश्चन आते हैं। तो ये दोनों राइटर कैनेडियन कंट्री के बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। तो चलिए मैं आपको पहले Margaret Atwood से क्वेश्चन जो बने हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में वो आपको दिखाती हूँ, उसके बाद इनके बारे में अच्छे से पढ़ेंगे, इनके वर्क, बायोग्राफी और कौन सी इनकी वर्क को डिटेल में पढ़ना है मैं उसको भी आपको बतलाऊंगी। फ्रेंड्स, ये रहे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जिसमें Margaret Atwood के नॉवेल्स को क्रोनोलॉजी ऑर्डर में फिट करने के लिए बोला गया है। तो अगर आप दोस्तों इनके वर्क को भी याद रखेंगे तो आपके दो नंबर फिक्स हो जाएंगे। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन 2022 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो बहुत ही ज़्यादा रिसेंट है और 2023 में भी इनसे क्वेश्चन आया था। किसी कारणवश दोस्तों मेरे सिस्टम से वो क्वेश्चन पेपर डिलीट हो गया, जिसके कारण मैं आपको वो क्वेश्चन पेपर शो नहीं कर, करा पा रही हूँ। लेकिन उसमें क्वेश्चन आया था चूज करने का कि इसमें से ऑड कौन सा है, Margaret Atwood का वर्क कौन सा नहीं है। तो ऑप्शन में था दी स्टोन एंजल जो मार्गरेट लॉरेंस के द्वारा लिखा गया था। तो इसी तरह से क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाते हैं इन दोनों कैनेडियन राइटर से। अब चलिए वन बाय वन देखते हैं, पहले Margaret Atwood को, फिर हम लोग देखेंगे मार्गरेट लॉरेंस को।
फ्रेंड्स, Margaret Atwood को आज हम लोग पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, Margaret Atwood ये ये एक कैनेडियन पोइट नॉवेलिस्ट थी। इनका जन्म 18 नवंबर 1939 का हुआ, को हुआ और ये अभी प्रेजेंट में 83 इयर्स ओल्ड की हैं और इनका जन्म ओटवा कनाडा में हुआ दोस्तों। फ्रेंड्स, Margaret Atwood प्रोफेशन से poet, novelist, literary critic, essayist, teacher, environmental activities and inventor थी। फ्रेंड्स, अब चलिए इनके फेमस वर्क्स को देखते हैं जिनसे हमेशा क्वेश्चन आते हैं, जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो पहला इनका जो वर्क है, फेमस वर्क, वो है edible, the edible women. Friends, मैंने यहाँ पे इनके सारे वर्क्स को क्रोनोलॉजी ऑर्डर में लिखा है ताकि आपको आसानी हो याद करने में। तो फ्रेंड्स, इनका सबसे पहला वर्क है द एडिबल वुमेन जो 1969 में आया। सेकेंड है सरफेसिंग 1972, थर्ड है lady oracle 1976, dancing girl 1977, the handmaid's tale 1985, cat's eyes 1988, the robber bride 1993, Alias Grace 1996। Next है the blind एसिन एसाइन 2000 और इस वर्क के लिए इन्हें बुकर प्राइज भी मिला। नेक्स्ट है दोस्तों गर्ट्यूड टॉक बैक जो 1992 में आया और यह वर्क एक शॉर्ट स्टोरी कलेक्शन है और इसमें एटवुड ने, Margaret Atwood ने रेफरेंस लिया है हैमलेट से जो शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है और इसमें Margaret Atwood ने बोला है फ्रैटिलिटी ऑफ द वीमेन। अब आगे है इनका वर्क द टेस्टामेंट्स जो 2019 में आया। फिर है the year of the flood जो 2009 में आया। Hag seed 2016, stone mattress 2014, you are happy 1974। Friends, ये थे इनके मोस्ट फेमस वर्क। अब मैं चलिए दिखाती हूँ, बताती हूँ कि कौन-कौन से वर्क इनके इम्पोर्टेंट है। फ्रेंड्स, यहाँ पे सरफेसिंग इम्पोर्टेंट है, dancing girl, lady oracle, the handmaid's tale, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि यह एक डिस्टोपियन नॉवेल है।
आगे इम्पॉर्टेंट वर्क है इनका कैट्स आईज, फिर एलियास ग्रेस और मोस्ट इम्पॉर्टेंट है दी ब्लाइंड एसाइंस, क्योंकि इस वर्क के लिए इन्हें बुकर प्राइज़ भी मिला। और आगे है दी टेस्टामेंट्स और यू आर हैप्पी। ये सारे वर्क इनके इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने अभी पिछला पीछे दिखाया कि किस टाइप से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बने हैं, तो क्रोनोलॉजी ऑर्डर में पूछा गया था। तो आप इन सारे वर्क को क्रोनोलॉजी ऑर्डर में भी अगर याद रखेंगे तो आपका दो क्वेश्चन, दो नंबर फिक्स हो जाएंगे दोस्तों। फ्रेंड्स, अब चलिए देखते हैं इनको कौन-कौन सा अवार्ड मिला है। तो इनको बुकर प्राइज अवार्ड मिला है 2000 में, फिर गवर्नर जनरल अवार्ड भी मिला है, फ्रेंच काफ्का प्राइज भी मिला है और यह फाउंडर कही जाती है ग्रिफिन पोइट्री प्राइज के लिए और राइटर्स ट्रस्ट ऑफ कनाडा के लिए। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे आपको सीक्वेंस वाइज सिर्फ इनके वर्क को बता रही हूँ, क्योंकि इनके वर्क से ही ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक share एंड सब्सक्राइब जरूर से करें। फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए मार्गरेट लॉरेंस का वीडियो लेके आऊँगी, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि वह वीडियो आप ज़रूर से देखेंगे और इस सीरीज़ को कंप्लीट करने में आप मेरी हेल्प ज़रूर से करेंगे। तो friends, thank you, take care और वीडियो पसंद आए तो लाइक share एंड सब्सक्राइब ज़रूर से करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।